राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Nitin DeoL में। किसान भाइयों, आज बात की जाएगी लहसुन की खेती के बारे में, Garlic Farming के बारे में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है किसान भाइयों, लहसुन की फसल के अंदर सबसे अच्छा PGR टॉनिक कौन सा है। मेरे पास लगभग तीन चार दिन से कई सारे कमेंट आ रहे हैं देखने को कि सर ये बता दीजिए कि PGR टॉनिक कौन सा उपयोग करें हम लहसुन की फसल के अंदर। तो किसान भाइयों, PGR टॉनिक बहुत सारे मार्केट में देखने को मिल जाएंगे, एक से एक अच्छा आ रहा है, एक से एक हल्का भी आ रहा है। लेकिन जिस PGR टॉनिक के बारे में आज आपको बताने वाला हूँ, इसका उपयोग यदि आप करेंगे तो ये बहुत जल्दी बड़ी तीव्रता के साथ जो है आपके कंद के आकार को बड़ा कर देता है। दूसरी बात किसान भाइयों, इसका उपयोग करने से आपकी जो फसल की जो अनचाही ग्रोथ हो रही होती है वो तो रुकती ही रुकती है। दूसरा, फसल का जो आकार होता है, जो हमारे कंद का आकार होता है, जो इसका साइज होता है, ये भी बढ़ जाता है। और किसान भाइयों, आपकी टोटल जो पैदावार होती है उस पैदावार में भी कम से कम पंद्रह प्रतिशत तक की आपको बढ़ोतरी देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ पर किसान भाइयों कुछ दिक्कतें भी PGR टॉनिक के साथ में आ जाती हैं, वे भी मैं आपको डिस्कस करूंगा इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो में आप अंत तक बने रहें जिससे कि आपको एक सही और अच्छी जानकारी मिल सके। किसान भाइयों, आप अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं जिससे कि आपको अलग-अलग खेतियों की पूरी जानकारी की वीडियो देखने को मिलती रहेंगी। तो बात कर लेते हैं PGR टॉनिक के बारे में। किसान भाइयों, जहां PGR टॉनिक जो हमारी फसल की ग्रोथ को रोकता है, यानी कि अनचाही ग्रोथ को रोक के उसका जो हमारा साइज होता है, जो कंद का आकार होता है, उसे ये बढ़ाना शुरू कर देता है। तो इसका एक तो आपको ये फायदा देखने को मिलता है क्योंकि पौधा हमारा नीचे से ऊपर तक जितना पौधे के अंदर ताकत रुकी हुई होती है, जो एनर्जी पौधे ने रोकी हुई होती है, उस ताकत को जो है PGR टॉनिक हमारे पौधे के कंद के आकार में बढ़ना शुरू कर देता है, जिससे जो कंद का आकार होता है वो बड़ा हो जाता है। लेकिन PGR टॉनिक के नुकसान भी आपको देखने को मिलेंगे। नुकसान क्या होंगे कि आप इसका भंडारण नहीं कर सकते। यदि आपको लहसुन जो है लंबे समय तक रोकना है तब तो किसान भाइयों आपको गलती से भी PGR टॉनिक का उपयोग नहीं करना है, क्योंकि जैसे ही आप इसका उपयोग करेंगे इसकी जो भंडारण क्षमता होती है, रोकने की क्षमता होती है, वो किसान भाइयों कम हो जाती है। तो मेरे जो प्यारे किसान भाई भंडारण करना चाहते हैं उन्हें PGR टॉनिक का उपयोग गलती से भी नहीं करना है, सिर्फ उन्हें नुकसान मिलेगा, कोई भी बेनिफिट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन जो किसान भाई तुरंत ही इसे सेल करना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं, वे किसान भाई PGR टॉनिक का उपयोग कर सकते हैं। इसके साथ साथ किसान भाइयों, PGR टॉनिक के और भी नुकसान आपको देखने को मिल सकते हैं कि यदि आपने इसका स्प्रे समय से पहले कर दिया तो आपके पौधे के अंदर ताकत ज़्यादा नहीं होगी, तो कंद का आकार भी आपको छोटा ही देखने को मिलेगा।
अब बात करते हैं कौन सा PGR टॉनिक सबसे ठीक है या फिर मुझे कौन सा पसंद है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि हम जो PGR टॉनिक का उपयोग करते हैं, मैंने सिर्फ एक बार ही PGR टॉनिक का उपयोग करके देखा था। उसमें पहला जो हमने लिया था वो सिंजेंटा का कल्टार लिया था और दूसरा किसान भाइयों टबोली का उपयोग किया था। लेकिन उसमें भी हमने जो है थोड़ी सी देखरेख रखी थी। देखरेख क्या थी कि एक एकड़ खेत के अंदर हमने एक एकड़ खेत के तीन हिस्से बना लिए थे। वो तीन हिस्सों का मतलब हमने ऐसे किया था कि दो दो बीघा के अंदर हमने जो है कल्टार का उपयोग किया, दो में टबोली का उपयोग किया और जो हमारे अगले दो बीघे बचते हैं यानी कि छः बीघे के जो हमने तीन हिस्से किए थे, तीसरे हिस्से के अंदर हमने किसी भी PGR टॉनिक का उपयोग नहीं किया था। सिर्फ ये देखने के लिए कि क्या रिजल्ट हमें देखने को मिलेंगे, टबोली अच्छा रहेगा, कल्टार अच्छा रहेगा, या फिर जिस प्लाट के अंदर हमने किसी भी PGR टॉनिक का उपयोग नहीं किया है उसका रिजल्ट हमें अच्छा देखने को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। इतना करने के किसान भाइयों, जब हमने बाद में हमारी इसकी हार्वेस्टिंग हुई लहसुन की, तो हमें जो रिजल्ट देखने को मिलते हैं, अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिले कल्टार के। तो कल्टार का जो जिसके अंदर हमने स्प्रे किया था उसका जो साइज था वो काफ़ी अच्छा हमें देखने को मिला, लेकिन जो टबोली था, टबोली कल्टार के मुकाबले काफ़ी पीछे रह गया था। लेकिन किसान भाई जो हमारा तीसरा था जिसके अंदर हमने किसी भी PGR टॉनिक का उपयोग नहीं किया था, उसके अंदर भी हमें कोई ज़्यादा बड़ा अंतर देखने को नहीं मिला। मतलब मेरा कहने का यह है कि PGR टॉनिक का उपयोग करने के बाद हमें फ़ायदे तो मिलते हैं, लेकिन बहुत बड़ा फ़ायदा देखने को नहीं मिलता है। तो ऐसा नहीं है कि हमें 100% PGR टॉनिक का उपयोग करना ही चाहिए। टबोली भी अच्छा है, ऐसा नहीं कि टबोली बिल्कुल बेकार है, लेकिन कल्टार के मुकाबले टबोली का जो रिजल्ट है वो मुझे कुछ 19 से मतलब 18-19% के आसपास दिखाई दिया। यानी कि अगर हमारा कल्टार 20% था तो टबोली जो था वो 18% के आसपास देखने को मिला। और जिसके अंदर हमने बिल्कुल भी किसी PGR टॉनिक का उपयोग नहीं किया था उसका रिजल्ट 16% के आसपास देखने को मिला। तो इस तरीके से किसान भाइयों हमें PGR टॉनिक के रिजल्ट देखने को मिले थे। अब आप जो है अपने अनुसार अपने खेत को देख करके हिसाब लगा सकते हैं या PGR टॉनिक का उपयोग कर सकते हैं कि कौन से का उपयोग आप कर सकते हैं। लेकिन यदि बात करी जाए इसकी मात्रा की, तो जो कल्टार है इसकी जो हमने मात्रा ली थी वो पैंसठ एम एल के आसपास प्रति एकड़ के हिसाब से हमने इसका उपयोग किया था। टबोली का उपयोग आप कर सकते हैं, यदि आपको अच्छा लगता है तो आप उसका उपयोग भी कर सकते हैं। वैसे PGR टॉनिक और भी बहुत सारी कंपनियों के आते हैं। आपको सबसे अच्छा PGR टॉनिक कौन सा लगा, क्या PGR टॉनिक का उपयोग आपके हिसाब से करना चाहिए या फिर नहीं? यदि मेरी राय ली जाए तो मेरे हिसाब से PGR टॉनिक का उपयोग फसलों में नहीं करना चाहिए, मतलब लहसुन की फसल में नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट देखने को मुझे नहीं मिले। तो आप अपनी जानकारी भी नीचे शेयर कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए सभी प्यारे किसान भाइयों को राम राम जी।